हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पे और जो नए हैं उनका भी स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट। आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी और इसका मुझे रिपोर्टिंग भी करना है और साथ में मुझे इसमें से प्लांट्स को भी डिवाइड करना है। एक ही साथ काफ़ी सारे इसमें पप्स निकल आए हैं तो मुझे उन्हें अलग करके और मल्टीप्लाई करना है, तो वो सब शेयर करने वाली हूँ आपके साथ। तो पहले मैं इसे इसका इंट्रोडक्शन दे दूँ तो ये है pandanus. ये बिल्कुल सेम spider plant की तरह ही दिखते हैं, लेकिन इन दोनों ही प्लांट्स में कुछ डिफरेंस होते हैं। क्या डिफरेंस होते हैं वो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो जो spider प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स में छोटे छोटे से ट्यूबर्स होते हैं। जब मैंने spider प्लांट का repoting video बनाया था तब आपको दिखाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं वॉच किया तो मैं आपको लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आई बटन पे या एंड स्क्रीन पे, आप चेक कर लीजिएगा जो देखना चाहते हो। और दूसरा जो डिफरेंस होता है वो इनकी पत्तियों से हम थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं। ज़्यादा तो डिफरेंस नहीं होता, इनकी पत्तियां एक सी लगती हैं, इसी वजह से ये प्लांट एक से लगते हैं। लेकिन जो इनके पप्स है कुछ इस तरह से निकलते हैं देखिए, और spider प्लांट्स के अलग से रनर निकलते हैं, एक लंबा सा ऐसे स्टॉक मतलब लंबी सी वाइन जैसे ऐसे लटकता है, फिर उसमें रनर निकलता है। और इसमें इस तरह से यहाँ से निकलते हैं देखिए जड़ों से इस तरह से। और दूसरा और भी डिफरेंस इनमें होता है तो वो होता है कि इनकी पत्तियां कुछ इस तरह से लंबी लंबी सी हो जाती हैं और spider प्लांट्स की पत्तियां इतनी लंबी नहीं होती है। ये प्लांट थोड़ा बड़ा भी होता है और spider प्लांट्स बहुत बड़े नहीं होते, घने होते हैं। तो यहाँ रबर प्लांट की भी repoting अभी अभी मैंने की है, काफ़ी अच्छा मेरा रबर प्लांट भी ग्रो हो रहा है, लेकिन रूट बाउंड हो गया था तो मैंने उसकी repoting की है और अभी मैं इसकी भी repoting करने जा रही हूँ और इसे डिवाइड भी करूँगी, तो सब आपके साथ शेयर करूँगी। तो पहले इसकी केयर शेयर करूँगी फ्रेंड्स। इस प्लांट को pandanus कहते हैं, इसे pandanus ट्राई कलर भी कहा जाता है। और ये प्लांट काफ़ी हार्डी है, ये प्लांट spider प्लांट से भी ज़्यादा हार्डी है। बहुत इजी मेंटेनेंस, मतलब लो मेंटेनेंस से ये प्लांट चलता है। और थोड़े कॉस्टली आते हैं ये प्लांट, तो अगर हम एक प्लांट से अगर कई प्लांट बना लेते हैं तो काफ़ी अच्छा होता है। हम एक बार परचेज़ करके उसे मल्टीप्लाई करके और कई प्लांट रेडी कर सकते हैं। अप्रॉक्सली हंड्रेड या वन थर्टी तक इसका रेट होता है। मैंने जब ये प्लांट परचेज़ किया था तब ये छोटा सा था, तभी मुझे ये हंड्रेड में मिला था, वो भी तब जब मैंने काफ़ी सारे प्लांट ख़रीदे थे तो उन्होंने दे दिया था कि ठीक है हंड्रेड में दे रहे हैं, अदरवाइज़ इसका रेट उन्होंने वन थर्टी बताया था। लगभग साल भर हो गया है मुझे इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड किए हुए और तब से ये एक ही पॉट में लगा हुआ है। और अब मैं इसे अलग से पॉट तो इसके लिए ये ठीक है साइज़, लेकिन इसकी जो रूट्स हैं वो नीचे बाउंड हो चुकी हैं और इस प्लांट को रूट बाउंड नहीं पसंद है, इसलिए मैं इसे अब रिपोर्ट भी कर रही हूँ और मल्टीप्लाई भी करूँगी। इसके लिए मिट्टी कैसी लें और पानी और सनलाइट की सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको वीडियो में आगे देती जाऊँगी। और अभी मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। तो देखिए, मैंने सोचा नहीं था कि मैं इसे रिपोर्ट करूँगी अभी तो मैंने इसे मॉर्निंग में पानी दे दिया है और अब मैं इस थोड़ी देर में इसे रिपोर्ट कर रही हूँ। तो इसकी मिट्टी गीली है तो थोड़ी मिट्टी जब ड्राई रहती है तब हमें किसी भी प्लांट को खोलने में और रिपोर्ट करने में आसानी होती है। अभी गीली मिट्टी में थोड़ा सही नहीं रहता है, लेकिन अभी मैंने सोचा है तो मैं कर ही लेती हूँ। तो आराम से इसे इस तरह से निकाल लेना होता है प्लांट को, देखिए कुछ इस तरीके से निकाल लेना चाहिए हमें, पूरा रूट बॉल सहित ऐसे गमले को उल्टा करके पलटा करके और निकाल लेना चाहिए। और अब मैं इसे खोल के आपको दिखाती हूँ। देखिए मिट्टी गीली होने के बावजूद कितनी पोरस है, तो हमेशा ऐसी ही मिट्टी होनी चाहिए ताकि पानी ज़्यादा रुके ना, थोड़ी देर में ही ये पानी पूरा निकल जाए मिट्टी से, ऐसी मिट्टी होनी चाहिए। और देखिए ये दो यहाँ से प्लांट मेरे अलग हो जाएंगे। तो यहाँ से जो है पहले मैं इनको अलग कर लूँगी, किसी चाकू की हेल्प से कर रही हूँ मैं यहाँ पे, और मैं इन्हें अलग कर दूँगी यहाँ से। तो उसके बाद इसे रिपोर्ट करूँगी। देखिए छोटा सा यहाँ पे भी निकल रहा है, और क्योंकि मैं रिपोर्ट कर रही हूँ तो ये फिर डैमेज ही हो जाएगा, इसलिए मैं इसे भी निकाल लूँगी। और साइड से और भी है जो, तो देखिए कुछ इस तरीके से आप एक पोर्शन ये अलग ही है पप, देखिए इसको मैं अच्छे से हाथ में ले लेती हूँ इस तरह से। अब मैं इसे यहाँ से कट करके निकालूंगी और थोड़ा ध्यान से कट करना है और खींच के नहीं निकाल रही हूँ मैं, हो सकता है खींच के निकालने से ये थोड़ा डैमेज हो जाए तो फिर इसमें फंगस लग जाएगा, इसका जो स्टेम है वो ख़राब होने लगेगा, गलने लगेगा। तो इसलिए मैं इसे आराम से कट कर रही हूँ और कोशिश यही करनी है कि इसमें रूट आ जाए, एक दो रूट आ जाएगी तो ये प्लांट आराम से सरवाइव कर जाएगा जिन्हें हम अलग करते हैं। तो ध्यान से आराम से इसे इस तरह से अलग कर लें। तो देखिए इस तरह से ये रूट आ गई है इसमें, तो इस तरह से रूट अगर आ गई है तो अब ये आराम से चल जाएगा, ख़राब नहीं होगा। इसे मैं दूसरे गमले में लगा दूँगी। तो कुछ इस तरीके से मैं और भी निकाल लूँगी, जितने भी इसमें आए हुए हैं अलग से पप्स सारे के सारे निकाल लूँगी। देखिए एक छोटा सा यहाँ पे भी आया हुआ है और एक इस साइड से भी छोटा है, तो इन दोनों को भी मैं अलग कर ले रही हूँ।
क्योंकि जब मैं इसे दूसरे गमले में डालूँगी पॉट में तो ये दब जाएँगे, इसलिए मैं इन्हें अलग ही करके लगा दूँगी। फिर ये सरवाइव कर गए तो अच्छा है, ये भी दो प्लांट बन जाएँगे। और साइड से भी जितने भी पप्स हैं मैं अलग कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस प्लांट को हम इंडोर नहीं रखेंगे, ये इंडोर प्लांट नहीं है। इसको हम एक दो घंटे की धूप देंगे तभी ये काफ़ी अच्छे से चलता है। मैंने भी इस प्लांट को टेरेस पे ही रखा हुआ था और रेनी सीज़न में काफ़ी अच्छी इस पर ग्रोथ हुई, काफ़ी सारे पप्स निकल आए। और जब मैंने इसे कुछ दिन के लिए इंडोर रख के देखा था स्टार्टिंग में जब मैं इसे लेके आई थी, तब ये नहीं अच्छे से बढ़ रहा था और इसकी जो पत्तियाँ हैं वो पूरी ब्राउन होती जा रही थी। तो मैंने फिर इसे टेरेस पे रखा था और टेरेस पे रखने के बाद इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई, इसकी पत्तियाँ भी अच्छी हो गई। तो इसका मतलब यही है कि ये प्लांट हमारा इंडोर बिल्कुल भी नहीं चलेगा, हमें इसे एक दो घंटे की धूप में, ब्राइट लाइट में ही रखना है। और पानी की बात करें तो जब हम इसे टेरेस पे रखते हैं तो गमले की जो मिट्टी है लगभग डेली ही सूख जाती है, तो हम इसे डेली वाटरिंग भी कर सकते हैं। और विंटर में आप इस पर वाटरिंग थोड़ा देख के करें, क्योंकि ऐसे प्लांट्स को ज़्यादा वाटरिंग नहीं पसंद होती है। इनकी जो जड़ें होती हैं वो ख़राब होने लगती हैं, इनके स्टेम जो है वो गलने लगती है। तो पानी तो हम तभी देंगे जब इनकी मिट्टी थोड़ी सी ड्राई लगेगी। मिट्टी की बात करें तो मिट्टी पोरस ही लेनी चाहिए हमेशा। हम गमलों में जो भी प्लांट लगाते हैं उनकी मिट्टी का रेशियो लगभग ऐसा ही लेते हैं कि एक पार्ट सॉइल और एक पार्ट सैंड और एक पार्ट कंपोस्ट, इस तरीके का सॉइल मीडिया आप रेडी कर सकते हैं। और देखिए जड़ें जो इसकी कुछ एक्स्ट्रा जड़ें थी मैंने काट दी हैं और काफ़ी सारी इसकी रूट्स मैंने रहने भी दी हैं। एकदम से मैं खाली नहीं कर रही हूँ, प्लांट को बहुत ज़्यादा शौक नहीं देना चाहती हूँ क्योंकि अभी विंटर का टाइम भी स्टार्ट हो रहा है तो इनका ग्रोइंग पीरियड नहीं रहता है, अभी ये थोड़े स्लो ग्रोइंग हो जाते हैं, तो इसलिए मैं इसकी बहुत सारी जड़ें नहीं ख़राब कर रही हूँ, थोड़ी सी मैंने कट कर दी थी। और इस पर मैंने थोड़ा सा फंजीसाइड भी डाल दिया है, जो कि मैं हमेशा ही repoting में डालती हूँ ताकि हमारा प्लांट सेफ़ रहे। और अब मैं इसे जो मिट्टी है डाल के और पैक कर दूँगी। और आप देख पा रहे होंगे कि इसकी जो जड़ें हैं और तना है, जो स्टेम है जो इसका, वो थोड़ा इस तरह से थोड़ा लंबा सा है और उसके बाद ऊपर पत्तियां हैं, तो ये अच्छा है। इसकी जो पत्तियों वाला पोर्शन है उसे बिल्कुल नीचे नहीं होना चाहिए मिट्टी में, फिर ये गलने लगता है। तो इस तरह से इसे मैं ऊपर ही रहने दूँगी और नीचे से कट नहीं किया है मैंने इसे, और इसी तरह से मैं इसे रिपोर्ट कर रही हूँ। इसकी कुछ जड़ें बाहर दिख रही हैं, जो मोटी-मोटी सी जड़ें हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसकी जड़ें इसी तरह से ये बढ़ता है और इसे कोई लॉस नहीं होगा, ये इस तरह से आराम से चलेगा। तो अच्छे से मिट्टी डाल के आप दबा दबा के पैक कर लें और उसके बाद जब हम इसे अच्छे से मिट्टी डालेंगे तो थोड़ा सा वाटरिंग फ़र्स्ट टाइम जो होती है अच्छे से करते हैं। नेक्स्ट टाइम वह वाटरिंग मैं तभी करूँगी जब इसकी मिट्टी थोड़ी ड्राई हो जाएगी। तो इस पर अब हम आराम से वाटरिंग कर लेते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि पानी देने के बाद मिट्टी थोड़ी बैठ जाती है तो आप देख लें, अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा नीचे बैठ गई है तो हम फिर से इसमें मिट्टी डाल देंगे। और फाइनली मैंने इसकी repoting कर ली है और जितने भी प्लांट निकले थे उन्हें भी मैंने अलग अलग कर लिया है। तो आइए दिखाती हूँ मैं आपको कितने प्लांट है। देखिए दो ये है, मैंने इन्हें हैंगिंग पॉट में डाला है फ़िलहाल और मैं इन्हें विंडो पे लगाना चाहती हूँ। नीचे यहाँ पे विंडो है तो मैं वहीं पे रखूँगी जितने दिन ये इसमें अच्छे से चला, मतलब फिर जब ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो मैं इसे उस तरह के पॉट में डाल लूँगी। अभी मैं इसे हैंगिंग में ही लगाऊँगी। तो देखिए दो ये और दो जो छोटे छोटे निकले थे उनको मैंने एक छोटे से पॉट में डाला हुआ है इसमें। और जो पॉट मैंने हैंगिंग पॉट लिए हैं उनके लिए मैंने हैंगिंग पॉट वाली सॉइल ही ली है, यानी थोड़ी जैसे हम लाइट वेट सॉइल बनाते हैं वैसे ही सॉइल ली है मैंने। और एक इसका जो और पप निकला है उसे मैंने रखा है, ये मुझे किसी को देना है इसलिए मैंने। तो टोटल हमारे पास चार पांच प्लांट रेडी हो गए हैं। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है और अभी तक मेरे इस वीडियो को वॉच करने के लिए thank you so much. Like ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।